आपकी सेवा यही मेरे जीवन का सबसे बड़ा लक्ष है, वो कॉंग्रेस इतनी बूरी तरह हार रही है, कि उनके लिए मान्यव विपक्ष बनना भी मुश्किल है, यह नकली शिष्ष है ना, नकली राच्चवाजी पार्टी, इसका कॉंग्रेस में विलय होना पक्ता है, सब्तस्रंगी मातेला आणी नाचिकच्या प्रभूस्री राम चंद्राना नमन करतो, कलकाशी में मैंने बाबा विश्वनात और काल भैरव का आशिरवाद लेकर नामांकन किया, और आज यहाँ त्रम्बकेश्वर की धर्ती पर हूँ, बगवान कालाराम की धर्ती पर हूँ, मैं सभी को प्रणाम करता हूँ, साथियों, आपकी सेवा यही मेरे जीवन का सबसे बड़ा लक्ष है, आपने पिछले दस साल में मेरा काम देखा है, और अब मैं आपके पास आज आशिरवाद मांगने के लिए आया हूँ, विक्सित भारत बनाने के लिए आशिरवाद मांगने के लिए आया हूँ, साथियों, NDA गडबंदन को कितनी बड़ी जीत मिलने जा रही है, इसका पता यहां इंडी गडबंदन के एक बड़े नेता की बातों से भी पता चलता है, वो जानते हैं कि इंडी गडबंदन का जो मुख्य दल है, कॉंग्रेस, वो कॉंग्रेस इतनी बूरी तरह हार रही है, कि उनके लिए मान्य विपक्ष बनना भी मुश्किल है, और इसलिए, इसलिए यहां के जो लेता है इंडी अलाइंस के, यहां मतलब नासिक के नहीं, महराष्ट जो, उन्होंने सभी छोटे-छोटे डल जो है, इन दलों को, यह सुजाव दिया है, कि चुनाव समाप्त होने के बाद, इन सभी छोटी पार्टियों ने, कॉंग्रेस में मरजर कर देना चाहिए, यह अपनी अपने शटर बंद कर देने चाहिए, क्योंको लगता है, कि अगर यह सभी दुकाने उस दुकान में मिल जाएगी, तो शायद, शायद इतना नंबर हो जाए, ताकि वो मान्य विपक्ष बन जाए, यह हाल है इनका, साथियों, यह नकली शिर्ष है ना, नकली राष्चवाजी पार्टी, इसका कॉंग्रेस में बिले होना पक्का है, और जब यह नकली शिर्ष ना का कॉंग्रेस में बिले हो जाएगा, मुझे सबसे ज़्यादा याद, बाड़ा साथ ठाकरे के आएगी, तो कि बाड़ा साथ ने कहते थे, जिस दिन लगा कि शिर्ष ना कॉंग्रेस बन गई है, उस दिन शिर्ष ना आप समाप्त कर दूँगा, मतलब अम नकली शिर्ष ना का अता पता भी रहने वाला नहीं है, और मुझे लगता है, यह जो विनाश हो रहा है, यह बाड़ा साथ को सबसे ज़्यादा दूखी करता होगा, साथ क्योंग, नकली सिवसेदा ने बाड़ा साथ के हर सपने को चूर चूर कर दिया है, बाड़ा साथ ठाकरे का सपना था, अयोध्या में भव्य राम मंदिर का निर्मान हो, बाड़ा साथ का सपना था, जम्मू कश्मीर से, आर्टिकल 370 खत्ब हो, यह सपना पूरा हुआ, लेकिन इस से, सबसे ज़्यादा चीड, यह नकली सिवसेदा को हो रही है, कॉंग्रेस ने प्राण प्रतिष्टा के निमंत्रण को ओकर मारी, नकली सिवसेदा ने भी वही रास्ता चुना, कॉंग्रेस के लोग मंदीर के लिए अनाप शनाप बाते कर रहे हैं, और नकली सिवसेदा एक दम चूप है, इनकी यह पाप की पाटनर्शीप है, और पूरे मारीत के सामने इनका पाप एक्सपोज हो चुका है, साथियों, इन नकली सिवसेदा वाले उस कॉंग्रेस को सीर पर उढ़ाए गुम रहे हैं, जो कॉंग्रेस बीर सावर करजी को दीन राद गालिया देती है, महराष्ट्र की स्वाभिमानी और राष्ट्र भक्त जन्ता ये जब देखती हैं, ये जब सुनती हैं, तो महराष्ट्र के लोगों का गुसा सात्वे आसमान पर चड़ा हुआ है, लेकिन अहंकार सिवसेना नकली सिवसेना में इतना आ गया है कि उनको महराष्ट्र के लोगों की भावना की भी कोई परवा नहीं है, उनको कोई फर्क नहीं परवा है, कॉंग्रेस के आगे घुटने टेकने वाली नकली सिवसेना को सजा मिल देने का मन पूरे महराष्ट्र ने बना लिया है, और चार चरण के जो चुना हुए हैं, इन चारों चरण में इनको चारों तरब से चित्त कर दिया है जनता ने, प्रीबर हैं, इनको चुना टेकरा हुए हैं, तो घुर बना, situation, बना, situation, बना, toim though I mean by इनको चारों um को 12,000 चारों चारों, कुंग्रेस के जो तूरे चारों कषिग। झाल झाल